अगर जल्दी मरना है तो हरी सब्जी खाओ क्या खाओ हरी सब्जी ऐसा क्यों कह रहे हैं स्कूल में बच्चों को बताना पढ़ा रहा है क्यों बताना पढ़ा रहा है तुमको अभी बताएंगे यह हमने क्यों कहा यह सब्ज कि अगर जल्दी मरना है तो हरी सब्जी खाओ जबकि डाक्टर लोग बताते हैं कि हरी सब्जी खाने से स्वास्ते अच्छा होता है लेकिन बड़ी बिडंबना है कि हमारे यहाँ अब सब्जियों में इतनी दवाई डाली जा रही है तुम लोग देखते होगे अगर गाउं का उस तरफ करेला है हरे करेला कितनी दवाई पढ़ती है बताओ जरा तंकी पढ़ती है खेतों में आदमी अब हाथ से अपने पहले खुर्पा से घास निकाली जाती थी अब नहीं निकालता है और दवाई डाल देता है डालता है दवाई की नहीं डालता है खाज सूक जाती है करेला नहीं हे और सबस्जी नहीं हो रहा है दवाई डाल देते हैं प्रूल आ जाता है रूर उसके बाद में हरा पर खेट में पड़ती है फिर बिकने जाती है तब वहां पर जो सब्जी बेचने वाले हैं वो लोग ऐसे ऐसे केमिकल में डाल देते हैं सबजी तो तुरंथ हरी हो जाती जैसे सूख रही है दो दिन की हो गई सूख रही है ऐसा केमिकल है उसमें डाल दिया तो तुरंथ हरी ताजी सबजी हो गई बताओ सही है की नहीं सही है देखा दवाई डालते हुए देखा है कि नहीं देखा है किसमें किसमें देखा है अब हम इसका वीडियो भी बनाके इसके साथ में लगाके तक डालेंगे और इस वीडियो के माद्धियम से जो भी देख रहे हैं वो भी समग लें इस पे आवाज उठानी चाहिए नीचे करो हाथ आवाज उठानी चाहिए सब को सरकार के कानों तक आवाज पहुंचे जो बीमारियां बढ़ रही है न अब मैलाओं का गर्भास से ही खराब हो जाता है किसी की आँख खराब हो रही है क किसी की लीवर किसी का गुर्दा किसी का कुछ खराब और यह चोटे चोटे आरगन जो हैं हमारे सरीर के क्यों फेल हो रहे हैं क्योंकि हम जो है जहर खा रहे हैं हमारे खाने में हमको क्या मिला है हम खा रहे हैं कि हमको फायदा करेगी हरी सब जी और उसमें सब दवाएं पढ़के आ रही है और वो हमारे सरीर को नुकसान कर रही है तो दवाओं का अंदा दुंद प्रियोग हो रहा है हमारे देश में और पाकिस्तान में नहीं होता है पाकिस्तान में दवाईं नहीं दाल सकते खेत में लेकिन हमारे यहां दवाउँ का अंदादुंद प्रियोग हो रहत希望 रह非 हूं तो हमको चाहिए भारत सरकार को चाहिए कि इनका अंदादुंद प्रियोग रोके दुकान वाले क्या करते हैं अपनी दवा बेचने के लिए किसान को बता देते हैं कि जाओ इसमें एक लीटर दवाई डाल दो जाके और जहां पढ़नी है सो ग्राम तो डलवा देते हैं एक लीटर जरूरत से ज़्यादा डलवाई जा रही है कमपनी वाले भी सेल कर रहे हैं दुकांदार भी अपना फाइदा देख रहा है और उसका नुकसान हो रहा है हम लोगों पे किस पे हो रहा है किसी के पैर में दर्द है किसी के पीट में दर्द है किसी को आखों से नहीं दिख रहा है हमने देखा है आपकी महिलाओं के गरभा से बहुत जल्दी खराब हो जा रहे हैं, निकालने पढ़ रहे हैं, बहुत केस हो गए इसे, तो इस अब क्यों हो रहा है, मालूम है, यह जो दवाएं पढ़ रहे हैं, गेहूं में भी पढ़ रहा है, हरी सबजी की बात नहीं, हरी सबजी में तो जादा प प्रियों कम करें समझें जब हम छोटे थे तब खेतों में घास निकाली जाती तो आदमी लगते थे अब कुछ नहीं जाते हैं दवाई डालाते हैं घास मर गई घास खतम तो उसका दूस्प्रवाव हमारी फसलों पर भी पड़ता है समझें ध्यान रहेगी बाद ठीक है ओके झाले बंचें काने ईहीं जात है समझें थैल चेज्मीर के जामचे भावब भावब सलों में अधयान दूसरी हैं हैं है Geschichte